हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति आपका स्वागत करती हूँ फिर से नए ब्लॉग में। I hope आप लोग अपने अपने घर पे अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सभी को मेरे पूरे परिवार की तरफ से हैप्पी नवरात्रा और ramnavami Puja की हार्दिक शुभकामना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हमारे घर में ramnavami Puja हो रही है जो घर पे होती है और हमारे घर पे पंडित जी आके ही करवाते हैं। उसके बाद हमारे घर में बहुत शांतिपूर्वक पूजा होती है और एक एक विधि विधान से पूजा किया जाता है। लेकिन हर बार पूजा हमारे छत पे होती थी, लेकिन इस बार छत पे ना होके नीचे हो रही क्योंकि बहुत लेट हो गया था और लेट होने की वजह से बहुत ज़्यादा कड़ी धूप हो गई थी, इस वजह से छत पर नहीं कर पाए, इसीलिए नीचे ही हो रही है। और पंडित जी भी बहुत लेट से आए थे तो वही पूजा हो रही है। और इसमें हमारे हस्बैंड और मेरे फादर इन लॉ पूजा में बैठे हैं जो कर रहे हैं विधि विधान से। और आज के दिन तो अधिकतर लोग के घर में होती है। ज़रूर कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि किनके किनके घर में इस तरह की पूजा होती है ramnavami की। और मेरा ये वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर या पहली बार आप आए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Please guide support me. यहाँ पे विधि विधान पूजा हो रही है। उसके बाद पंडित जी एक एक करके मंत्र उच्चारण कर रहे हैं और बहुत अच्छा लगता है। पूजा एक विधि विधान से होता है और मन को बहुत सुकून मिलती है। उसके बाद मैं वहाँ पे बैठ के वीडियो ब्लॉग बना रही थी और वीडियो भी शूट कर रही थी। बहुत अच्छा मन को सुकून भी लग रहा था। और हमारे घर में मेरी बेटी जब से जन्मी तब से हमारे घर में पूजा होती ही आ रही है, क्योंकि मेरी बेटी का जन्म ramnavami Puja के दिन ही हुआ है और बहुत अच्छा लग अच्छा लगता है कि घर में पूजा हो रही है। और मेरे हस्बैंड हर साल इसी तरह बैठ के पूजा करते हैं और एक एक विधि विधान से पूजा होती है। और पंडित जी अपना उच्चारण करते जा रहे हैं, हस्बैंड पूरा विधि विधान से पूजा करते आ रहे हैं। और, और छत पे झंडा लगाया जाएगा इस पूजा के बाद।
पंचदेवताभ्यो नमः। प्रसादद्रव्यं समर्पयामि। श्री अग्निदेवताभ्यो नमः। अक्षत फूल चंद्र ओम महा ओम स्वाहा ओम अम्बे बालके नामान।
लेकिन पंडित जी पूरा विधि विधान से पहले पूजा एक एक करवा रहे हैं, हर सभी देवी देवताओं को आवाहन करके बुला रहे हैं। उसके बाद फिर झंडा लगाने का विधि होगा। और यहाँ पे मैं भी पूरा पूजा में भी मगन थी और दूसरी चीज़ की पूजा के बीच में जो सामान घट रहा था उसे मैं पूरा कर रही थी और बगल में मैं भी पूजा में सम्मिलित थी। और हमारे घर में कोई आते नहीं है, लेकिन बट हम लोग बहुत अच्छे से विधि विधान से अच्छे से घर पे पूजा करते हैं। और आप देख ही रहे होंगे कि किस तरह से विधि विधान से एक एक चीज़ का पूजा हो रहा है। हर सभी देवी देवताओं को बुला के पूजा किया जा रहा है और ये हर साल इसी तरह हम लोग के घर पे होती है। और उसके बाद झंडा को लगाने के लिए बांस का डंडा लाया जाता है जो इनके पीछे रखा हुआ है। उसमें पापा जी धीरे धीरे से सिंदूर और अर्पण लगाएंगे और फिर उसके बाद उसमें झंडा लगाया जाएगा और फिर वो छत पे लगाया जाएगा।
क्योंकि हमारा पीड़ा छत पे ही बना हुआ है और बहुत घर में धूप थी, जिसकी वजह से हम लोग को बहुत दिक्कत हो रही थी और बहुत लेट हो गया था। पूजा करने वक्त मैक्सिमम ग्यारह बज गया था। यहाँ पे देखिए हस्बैंड पूरा अर्पण लगा रहे हैं और सिंदूर लगा रहे हैं ताकि विधि विधान से पंडित जी एक एक करके पूजा करवा रहे हैं और फिर उसके बाद उसमें झंडा लगा के फिर उसे छत पर ले जाया जाता है। कि आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि किनके किनके घर में इस तरह का पूजा होता है और कौन-कौन ऐसे करते हैं, क्योंकि सबके घर में अलग-अलग तरह से विधि विधान और अलग तरह से पूजा होती है, जो देखने में भी बहुत अच्छा है। तो बहुत लोग बहुत तरह से सिंपल झंडा लेके भी जुलूस में भी निकालते हैं, जो रांची में भी होता है। मेन रोड में शाम को बहुत बहुत बड़ा झांकी और जुलूस निकलता है, लेकिन हम लोग नहीं जाते क्योंकि घर में भी पूजा होती है और बच्चे लोग बहुत छोटे-छोटे, इसीलिए उन्हें लेके हम लोग नहीं जा पाते हैं और घर पे ही हम लोग एंजॉय करते हैं और घर पे ही हम लोग पूजा करते हैं। ये हमारा सामने पूजा रूम है जो बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही अच्छा है और हम लोग पूजा रूम के जस्ट बगल में ही हम लोग पूजा कर रहे हैं। और यहाँ पे झंडा लग गया है बजरंगबली जी का, उसके बाद उसमें आम का पल्लू और धान का बाल लगाया जा रहा है। उसके बाद फिर उससे अच्छे तरह से बांधा जा रहा है, जो मौली धागा से बांधते हैं, और उसके बाद कि ताकि वो झंडा उड़े ना, एकदम इतना टाइट से हस्बैंड बांध रहे हैं कि वो सालों भर वो झंडा लगा रहे हैं। उसका तो झंडे को लेके हम लोग ऊपर छत पर आ गए और लाने के बाद उन्हें उसे विधि विधान उन्हें निका पुराने झंडे को निकाला गया और फिर उसका नए झंडे को उसमें विधि विधान से लगाया जा रहा है। उसके बाद झंडे को लगा दिया गया और उसके बाद उसे अच्छी तरह से वहीं पे बगल में बहुत सारे तार थे, उससे उसको बांधा जा रहा है कि ताकि वो मेरा झंडा उड़े ना और इसी तरह हमेशा मेरे छत ऊपर लहराता रहे। उसके बाद पंडित जी एक एक करके मंत्र उच्चारण कर रहे हैं और आराम से पूजा भी करवा रहे हैं और हम लोग इसका और मैं भी आप लोगों के सामने वीडियो का ब्लॉग भी बना रही हूँ और आप लोगों को दिखा भी रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे पूजा हो गया और उसके बाद फिर हस्बैंड प्रणाम किए, हम लोग का घर को इसी तरह सलामत रखें। उसके बाद फिर हम लोग नीचे आ गए और नीचे आने के बाद धीरे धीरे विधि विधान पूजा हुई और उसके बाद हमारे घर में एक नया मेहमान आया था, जो ये है आप लोगों के सामने न्यू बाइक लिए थे, तो उसका भी पूजा करवाना था। तो हम लोग घर में विधि विधान पंडित जी भी आए थे, तो सोचे क्यों ना बाइक का भी पूजा कर लिया जाए, क्योंकि आज का दिन से शुभ दिन और कोई नहीं हो सकता और घर पे पूजा हो रही है और पंडित जी आए हुए तो क्यों ना लगे हाथ दोनों ही पूजा क्यों ना करवा लिया जाए, इसीलिए पूजा करा लिए। पूजा ख़त्म हो गई। उसके बाद फिर हम लोग अंदर आते हैं। यहाँ पे हस्बैंड रख देते हैं, उसका दिया, उसका प्रणाम करते हैं, उसका अंदर आते हैं। अंदर आने के बाद फिर हवन होता है। सभी जगह पूजा ख़त्म कर लिया जाता है। ख़त्म करने के बाद नीचे पंडित जी हवन करा रहे थे और हवन भी समाप्त ही होने वाला था। उसके बाद सारा पूजा विधि विधान से ख़त्म हो चुका। उसके बाद हम लोग आरती की तैयारी करते हैं और उसके बाद पंडित जी आरती की थाल को भी सजाते हैं और फिर हम लोग सब कोई मिलके खड़े होके आरती करते हैं। और चलिए हम लोग भी आरती का आनंद लेते हैं।
हनुमान।
उसके बाद चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।